नमस्कार दोस्तों, आज हम सुनेंगे Navratri Ke Dusre Din की कथा माँ ब्रह्मचारिणी की कहानी। पौराणिक कथा के अनुसार Navratri के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है, ऐसा माना जाता है
कि माँ ब्रह्मचारिणी माँ दुर्गा नौवा रूप है। इस रूप में माँ दुर्गा घोर तपस्या करती है। एक मान्यता के अनुसार ब्रह्मचारिणी का अर्थ है ब्रह्म का अर्थ है तप अर्थात तपस्या और चारिणी का अर्थ है उत्साह से भरी हुए नारी अर्थात ब्रह्मचारिणी। पौराणिक कथा के अनुसार ब्रह्मचारिणी का अर्थ तप की चारिणी अर्थात तप का आचरण करने वाली बताया गया है। कहा जाता है कि देवी ब्रह्मचारिणी मंगल ग्रह की दाता है। माता ब्रह्मचारिणी अपने भक्तों के कुंडली के सभी दोषों को दूर करती है। आइए अब सुनते हैं देवी ब्रह्मचारिणी की कथा।
देवी ब्रह्मचारिण्य नमः।
अग्नि कुंड में खुद को भस्म करने के बाद माता सती ने पर्वत हिमानीय की पुत्री के रूप में जन्म लिया। तब उनका नाम माता पार्वती या शैलपुत्री रखा गया। धीरे धीरे समय बीतता गया। जब शैलपुत्री बड़ी हुई तब एक दिन नारद मुनि ने उन्हें दर्शन दिया और उनका मार्गदर्शन किया। नारद जी ने कहा, यदि वह तप की राह पर चले तो उन्हें पूर्व जन्म का ज्ञात होगा और पूर्व जन्म में भगवान शिव उनके पति थे। यदि वह उन्हें अपने पति के रूप में पाना चाहती है तो उन्हें तपस्या करनी होगी। तभी से पार्वती जी का नाम ब्रह्मचारिणी रखा गया।
माना जाता है कि ब्रह्मचारिणी एक हजार वर्षों तक घोर तपस्या करती रही और पृथ्वी पर फल के अलावा कभी किसी भी खाद्य पदार्थ का ग्रहण नहीं किया। माता ब्रह्मचारिणी ने कुल तीन हजार वर्षों तक महादेव की आराधना करती रही। कुछ समय बाद उन्होंने फल खाना भी त्याग दिया और कई सालों तक निराहार तपस्या और साधना की। बहुत समय तक कुछ न खाने के कारण देवी का शरीर क्षीण हो गया।
कुछ समय बाद सभी देवी देवता ब्रह्मचारिणी के पास पहुंचे। उन्होंने ब्रह्मचारिणी से कहा, हे देवी, आज तक इस संसार में कोई भी तुम्हारे जितना तपस्या नहीं कर सका है। अब तुम्हारी तपस्या संपूर्ण हुई, अब तुम घर जा सकती हो। तुम्हारे पिता तुम्हें लेने आ रहे हैं, तुम्हें महादेव ही पति के रूप में प्राप्त होंगे। देवी ब्रह्मचारिणी अपने भक्तों के सभी दुख हर लेती है।
इसी के साथ Navratri Ke Dusre Din की कथा समाप्त हुई। जय माँ ब्रह्मचारिणी। इस कथा के सुनने और सुनाने से पुण्य फल की प्राप्ति होती है। तो मिलते हैं दोस्तों Navratri के तीसरे अध्याय के साथ। नमस्कार। इसी प्रकार की भक्ति भाव से परिपूर्ण कथा सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।